आइए दोस्तों, आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है success class 22 में। आज हम लोग एक नया क्लास स्टार्ट करने वाले हैं, एज यानी आयु। तो यह दोस्तों आयु से आप लोग का पहला क्लास होगा और इस क्लास में हम लोग बिल्कुल जीरो से शुरुआत करेंगे। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं और क्वेश्चन को समझते हैं। आपके सामने पहला क्वेश्चन है, कह रहा है सीता और गीता की वर्तमान आयु का अनुपात 5:4 है। अब से 3 वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात 11:9 हो जाएगा, तो गीता की वर्तमान आयु क्या है? हमें पता है दोस्तों किसका, सीता और गीता की वर्तमान आयु का अनुपात पता है कितना है, 5:4 है। कह रहा है अब से 3 वर्ष बाद, मतलब वर्तमान से 3 वर्ष बाद की बात कर रहा है, कितना हो जाएगा इसका आयु का अनुपात, 11:9 हो जाएगा। तो आपको बताना है गीता की वर्तमान आयु क्या है। तो चलिए दोस्तों इस सवाल को सोल्व करते हैं। इस सवाल को बनाने से पहले मैं आप लोग को एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, अगर आप लोग कहीं भी एज का क्लास कर रहे हैं, ठीक है, किसी भी टीचर से एज यानी आयु का क्लास पढ़ रहे हैं, तो आपको सबसे पहले रेशियो और एवरेज पर पक्का होना चाहिए, ठीक है। अगर आप लोग रेशियो और एवरेज को पढ़े हैं तब दोस्तों आपको एज वाले सवाल में कहीं भी कोई दिक्कत नहीं आने वाला है। आपको सबसे पहले रेशियो और एवरेज को पढ़ना चाहिए, उसके बाद दोस्तों अगर आप एज का क्लास करते हैं तो आपको कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास को शुरू करते हैं। हमें पता है सीता और गीता की वर्तमान आयु का अनुपात कितना है, 5:4 है। तो यहाँ पर लिखना है 5:4। उसके बाद दोस्तों कह रहा है अब से 3 वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात कितना हो जाएगा, 11:9 हो जाएगा। 3 वर्ष बाद यानी वर्तमान से 3 वर्ष बाद की बात कर रहा है। अगर दोस्तों किसी व्यक्ति का उम्र अभी 4 वर्ष है तो 2 वर्ष के बाद क्या होगा, 6 वर्ष होगा। तो 6 वर्ष कैसे होगा, इसमें +2 करना पड़ा। उसी तरह दोस्तों यहाँ पर हमें क्या पता है, वर्तमान आयु का अनुपात पता है किसका, सीता और गीता का। तो अब से कह रहा है 3 वर्ष बाद, तो इसमें क्या करेंगे, 3 वर्ष प्लस करेंगे, ठीक है। आप लोग दोस्तों इस कॉन्सेप्ट को समझे होंगे, 3 वर्ष बाद की बात करें तो क्या करना है, +3 करना है, ठीक है। अगर 3 वर्ष पहले का था तो क्या करते, -3 करते। यहाँ पर करा है 3 वर्ष बाद तो क्या करेंगे, इसमें +3 करेंगे। और दोस्तों एक चीज़ आपको यहाँ पर क्या समझना चाहिए, यहाँ पर जो आपको सीता और गीता की आयु का अनुपात है क्या है, 5:4 के अनुपात में है। यह दोस्तों अनुपात में है, ठीक है। इस अनुपात में दोस्तों किसी भी संख्या को डायरेक्ट जोड़ या घटा नहीं सकते, ठीक है। यह जो सीता और गीता की वर्तमान आयु का अनुपात है इसमें किसी भी संख्या को डायरेक्ट जोड़ या घटा नहीं सकते हैं, लेकिन दोस्तों गुना या भाग कर सकते हैं, ठीक है। यह जो हमें अनुपात पता है इसमें किसी भी संख्या को डायरेक्ट जोड़ या घटा नहीं सकते हैं, यह गलत हो जाएगा, लेकिन इसमें गुना या भाग कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे इसके लिए, चलिए उसे समझते हैं। और दोस्तों यहाँ पर आपको एक चीज़ याद रखना है, क्या अनुपात का मतलब क्या होता है, बट्टा होता है। तो यह क्या है, 5:4 के अनुपात में है, तो इसे आप लिख सकते हैं 5/4। और मैं आपको पीछे बताया हूँ किसी भी अनुपात में डायरेक्ट जोड़ या घटा नहीं सकते हैं, तो इसलिए दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, 5 के साथ भी x multiply कर देंगे और 4 के साथ भी x multiply करेंगे। यहाँ पर आपको करना है 5x और बट्टा में करना है 4x। और क्वेश्चन देखिए अब क्या कर रहा है, 3 वर्ष बाद कर रहा है। तो अब दोस्तों यहाँ पर हम लोग 3 वर्ष ऐड करेंगे, तो ये आपका हो जाएगा 5x + 3 और ये आपका हो जाएगा 4x + 3। ये आपका दोस्तों सीता और गीता की अब से 3 वर्ष बाद की आयु का अनुपात आ गया, कितना होगा 5x plus 3 होगा किसका, सीता का, और 4x plus 3 होगा किसका, गीता का। और यह अनुपात आपको पता है कितना है, 11:9 है। और अनुपात का मतलब क्या होता है, बट्टा होता है। तो यहाँ पर आपको क्या लिखना है, 11/9 लिखना है, बस हो गया। अब आपको क्या करना है, सीधा से सोल्व कर देना है। ये आपका हो जाएगा 9 5 45 x plus कर देना है 9 3 27 इक्वल टू हो जाएगा अगर चूँकि 44 x plus कर देना है, 11 को 3 से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपका हो जाएगा 11 3 33। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए 44 बराबर के उस साइड है, इस साइड आएगा तो माइनस हो जाएगा 45 के साथ। ये आपका आ गया x equal to कितना हो जाएगा 27 दोस्तों बराबर के उस साइड जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा 33 में से 27 जाएगा तो ये आपका हो जाएगा 6। ये दोस्तों आपको x का मान निकल गया, कितना होगा 6 होगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सिंपली से x का मान बिठा देना है। यहाँ पर आप सीता और गीता दोनों की वर्तमान आयु बता सकते हैं कितना होगा, लेकिन क्वेश्चन कर रहा है गीता की वर्तमान आयु कितना है, तो इसके लिए क्या करेंगे, गीता का है दोस्तों 4x, तो 4 मल्टीप्लाई कर देना है 6, तो ये आपको हो जाएगा 6 चौके 24। गीता की वर्तमान आयु कितना है, 24 वर्ष है। तो यही दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा, गीता की वर्तमान आयु कितना होगा, 24 वर्ष होगा। बस दोस्तों सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आपको पता होना चाहिए क्या अनुपात और एवरेज। यहाँ पर दोस्तों अनुपात का एज में काफ़ी ज़्यादा यूज है, और उसके बाद जो एज में आगे बढ़ेंगे तो उसमें दोस्तों एवरेज पर क्वेश्चन कुछ आते हैं, ठीक है। इसलिए दोस्तों मैं आपको पहले ही बता दिया हूँ, अगर आप एज का क्लास करते हैं तो आपको सबसे पहले रेशियो और एवरेज का क्लास आना चाहिए। खास करके दोस्तों रेशियो का क्लास आपको पूरी तरह से समझ आना चाहिए, तो आपको दोस्तों एज में कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आपके सामने अगला क्वेश्चन है, करा ए और बी की आयु का अनुपात 1:2 है, 7 वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात 3:5 हो जाएगा, उनकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। आपको पता है ए और बी की आयु का अनुपात कितना है, 1:2 है। 7 वर्ष के बाद इसकी आयु का अनुपात कितना हो जाएगा, 3:5 हो जाएगा। तो आपको बताना है उनकी वर्तमान आयु कितना होगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को समझते हैं। आपको पता है ए और बी की वर्तमान आयु का अनुपात कितना है, 1:2 है, तो यहाँ पर लिखना है 1:2। और दोस्तों किसी भी अनुपात में डायरेक्ट जोड़ या घटा नहीं सकते हैं, इसलिए दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, एक्स लगा देना है और यहाँ पर भी आपको एक्स लगा देना है। आगे क्वेश्चन कर रहा है दोस्तों 7 वर्ष के बाद उसकी आयु का अनुपात कितना हो जाएगा, 3:5 हो जाएगा। 7 वर्ष के बाद होगा, यानी वर्तमान में क्या करना होगा, 7 वर्ष प्लस करना होगा, तब क्या होगा, 7 वर्ष के बाद होगा। यहाँ पर आपको लिखना है 1x और अनुपात का मतलब क्या होता है, बट्टा होता है, तो बट्टा में क्या लिखेंगे 2x, और कह रहा है 7 वर्ष के बाद तो क्या करेंगे, +7 कर देंगे। और दोस्तों बी की जो आयु है 2x, इसमें भी क्या करेंगे, +7 करेंगे। अब दोस्तों ये निकल गया ए और बी की 7 वर्ष के बाद आयु का अनुपात कितना होगा, ए का होगा 1x + 7 और बी का होगा 2x + 7, ठीक है। क्वेश्चन कर रहा है दोस्तों 7 वर्ष के बाद इसकी आयु का अनुपात कितना हो जाएगा, 3:5 हो जाएगा। और ये अनुपात जो है हमारा दोस्तों 1x + 7 बटा 2x + 7, ये आपको पता है कितना हो जाएगा 7 वर्ष के बाद, कितना होगा 3/5 होगा। तो यहाँ पर कर देना है 3/5 और यही अनुपात आपका हो जाएगा 3/5, इसलिए यहाँ पर क्या करना है आपको बराबर लगा देना है, बस हो गया। इतनी सी कॉन्सेप्ट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब दोस्तों इसे आगे सोल्व कर दीजिए, ये आपका हो जाएगा 5x + 35 equal to 2 को 3 से कीजिएगा तो आपका हो जाएगा 6x plus 7 21। यहाँ पर देखिए 5 को बराबर की इस साइड भेजिएगा तो आपका दोस्तों 6 में से 5x जाएगा, ये आपका हो जाएगा x। 21 को बराबर की इस साइड भेजिएगा तो 35 में से माइनस हो जाएगा, ये आपका दोस्तों 5 में से 1 जगह हो जाएगा 4 और ये आपका 3, 3 में से 2 जगह ये आपका हो जाएगा 1, यानी x का मान आपको निकला कितना होगा, 14 होगा। यहाँ पर दोस्तों ए और बी दोनों में से किसी की आयु आप निकाल सकते हैं। क्वेश्चन कर रहा है उनकी वर्तमान आयु क्या है, यानी दोनों की आयु मांग रहा है। देखिए x का मान 14 है, यानी ए कितना वर्ष का होगा, 14 वर्ष का, और बी कितना है 2x है, तो यहाँ पर हो जाएगा बी 28 वर्ष का। ए वर्तमान में है 14 वर्ष का और बी कितना वर्ष का है, 28 वर्ष का है। तो यही दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने अगला क्वेश्चन है, कह रहा है दो व्यक्तियों ए और बी की आयु का अनुपात 5:7 है। 18 वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात 8:13 था, इनकी वर्तमान आयु क्या है आपको बताना है। दोस्तों दो व्यक्ति जो है ए और बी, इसका दोस्तों आपको आयु का अनुपात पता है कितना है, 5:7 है, और 18 वर्ष पहले की आयु का अनुपात भी आपको पता है कितना है, 8:13 है। तो आपको बताना है इनकी वर्तमान आयु क्या होगा। दो व्यक्ति हैं दोस्तों ए और बी, ठीक है, और इसके आयु का अनुपात आपको पता है कितना है, 5:7 के अनुपात में है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक्स लगा देना है सिंपली से, और कह रहा है 18 वर्ष पहले, यानी वर्तमान से 18 वर्ष पीछे आपको जाना होगा, तो क्या करना होगा, वर्तमान आयु में माइनस करना होगा, और 18 वर्ष बाद का आता तो क्या करते, प्लस करते, लेकिन यहाँ पर कह रहा है 18 वर्ष पहले, यहाँ पर क्या करना होगा, वर्तमान आयु में माइनस करना होगा। ये हो जाएगा 5x minus कर देना है 18, क्योंकि 18 वर्ष पहले करा है, बटा में हो जाएगा 7x minus कर देना है 18। ये आपका हो गया दोस्तों 18 वर्ष पहले की आयु ए और बी का, और यह आपको पता है कितना हो जाएगा 18 वर्ष पहले, 8/13 हो जाएगा, क्योंकि अनुपात का मतलब क्या होता है, बट्टा ही होता है, तो आपको हो जाएगा 8/13, बस हो गया। अब दोस्तों आगे इसे सोल्व कर देना है। यहाँ पर देखिए 13 को 5 से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, 13 5 हो जाएगा 65x minus हो जाएगा, 13 को 18 से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपको हो जाएगा 234 इक्वल टू हो जाएगा 7 को 8 से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपको हो जाएगा 7 8 56 एक्स माइनस हो जाएगा 18 को 8 से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो 18 18 आपका हो जाएगा 144। अब दोस्तों यहाँ पर समझिए 56x बराबर के इस साइड आएगा तो 65 में से माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पर दोस्तों आपको 65 में से 56 जगह आपका हो जाएगा 9x equal to कर देना है, और 234 को बराबर के उस साइड भेजिए तो 234 में से आपको माइनस करना होगा 144, ठीक है। तो 234 में से 144 को माइनस कीजिएगा तो आपको हो जाएगा 90। अब दोस्तों आपको क्या करना है, 9 के साथ x क्या है मल्टीप्लाई में, तो 9 को इस साइड भेजिएगा, 9 इस साइड आकर दोस्तों 90 को डिवाइड कर दीजिएगा तो आपको हो जाएगा 9 दही 90, यानी x का मान हो जाएगा 10। ये आपको दोस्तों x का मान निकल गया, कितना होगा 10 होगा। अब दोस्तों क्वेश्चन में देखिए का क्या रहा है, कह रहा है इसकी वर्तमान आयु, तो वर्तमान आयु तो यही है 5x और 7x, सीधा से दोस्तों 10 से मल्टीप्लाई कर देना है। ए की वर्तमान आयु हो जाएगा 50 वर्ष और बी का कितना हो जाएगा 10 70 70 यानी 70 वर्ष। ए वर्तमान में हो जाएगा 50 वर्ष का और बी कितना का होगा 70 वर्ष का। यही दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा, ए है 50 वर्ष का वर्तमान में, बी कितना का है 70 वर्ष का है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आपके सामने अगला क्वेश्चन है, कह रहा है पी और क्यू की वर्तमान आयु का अनुपात 2:3 है, 3 वर्ष बाद यह अनुपात 3:4 होगा। P की वर्तमान आयु कितने वर्ष है? आपको पता है दोस्तों P और Q की वर्तमान आयु का अनुपात कितना है, 2:3 है। करा 3 वर्ष के बाद यह कितना हो जाएगा, 3:4 हो जाएगा। तो आपको बताना है P की वर्तमान आयु क्या है। तो चलिए इस क्वेश्चन को समझते हैं। आपको पता है P और Q की वर्तमान आयु का अनुपात कितना है, 2:3 है। तो यहाँ पर लिखना है 2:3 और यहाँ पर दोस्तों आपको x लगा देना है, क्योंकि किसी भी अनुपात में डायरेक्ट जोड़िया घटा नहीं सकते हैं, ठीक है। और आगे क्वेश्चन कर रहा है 3 वर्ष के बाद यह अनुपात कितना हो जाता है, 3:4 हो जाता है। 3 वर्ष के बाद ना यहाँ पर आपको कर देना है 2x + 3 बटा में कर देना है 3x + 3। ये आपका हो गया P और Q की 3 वर्ष के बाद आयु का अनुपात कितना होगा, 2x + 3 और Q का हो जाएगा 3x + 3। और ये आपको अनुपात पता है 3 वर्ष के बाद कितना होगा, 3:4 होगा। तो यहाँ पर आपको बराबर में कर देना है कितना, 3:4, मतलब अनुपात का मतलब क्या होता है, बटा ही होता है। तो आपको हो जाएगा 3/4, बस हो गया। यहाँ पर दोस्तों आपको मल्टीप्लाई कर देना है, तो आपको हो जाएगा 4 दूना 8x plus हो जाएगा 4 तिया 12 इक्वल टू हो जाएगा 3 तिया 9x plus हो जाएगा 3 तिया 9। 8 दोस्तों बराबर के उस साइड जाएगा तो 9 में से माइनस हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा x। और यहाँ पर दोस्तों 9 को इस साइड भेजिएगा तो 12 में से माइनस हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा 3। यानी दोस्तों x का मान आपको निकला कितना होगा, 3 होगा। अब आपको देखिए क्वेश्चन क्या करा है, कह रहा है P की वर्तमान आयु कितने वर्ष है। P का करा है तो P का दोस्तों कितना है, 2x है। 2 में आपको क्या करना है, सीधा 3 से मल्टीप्लाई कर देना, तो आपको हो जाएगा 3 दूना 6। यानी P की जो आयु है वर्तमान में कितना है, 6 वर्ष का। यही दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा, P का वर्तमान आयु कितना है, 6 वर्ष है। बस सिंपल सा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने अगला क्वेश्चन है, कह रहा है A और B की वर्तमान आयु का अनुपात 2:3 है। 8 वर्ष पहले A 20 वर्ष का था तो B की वर्तमान आयु बताइए। आपको दोस्तों A और B की वर्तमान आयु का अनुपात पता है कितना है, 2:3 है। और कह रहा है 8 वर्ष पहले A कितना वर्ष का था, 20 वर्ष का था, ठीक है। ए के बारे में कह रहा है 8 वर्ष पहले ए कितना वर्ष का था, 20 वर्ष का था। तो आपको बताना है बी की वर्तमान आयु कितना है। तो चलिए दोस्तों इसे सोल्व करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों ए और बी की वर्तमान आयु के बारे में कितना है। ए है वर्तमान में 2 अनुपात में, बी है कितना 3 अनुपात में। यहाँ पर दोस्तों अनुपात लगा देना है। और दोस्तों किसी भी अनुपात में डायरेक्ट जोड़िया घटा नहीं सकते हैं, इसलिए दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, एक्स लगा देना है और दोस्तों 3 में भी एक्स लगा देना है, ठीक है। अब आगे क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है, कह रहा है 8 वर्ष पहले ए 20 वर्ष का था। 8 वर्ष पहले ए कितना वर्ष का था, 20 वर्ष का था। और ये दोस्तों वर्तमान में आपको पता है कितना है, 2 अनुपात में है। तो यहाँ पर दोस्तों 8 वर्ष पहले की बात करें तो क्या करेंगे, वर्तमान आयु में से 8 वर्ष माइनस करेंगे, ठीक है। तब क्या होगा, 8 वर्ष पहले की आयु हमें पता होगा। वर्तमान में है दोस्तों 2x अनुपात में, कह रहा है 8 वर्ष पहले, तो इसलिए क्या करेंगे, इसमें 8 वर्ष माइनस करेंगे। वर्तमान में से 8 वर्ष माइनस करेंगे तो 8 वर्ष पहले की आयु पता होगा। और यहाँ पर दोस्तों 8 वर्ष पहले की आयु आपको पता है कितना है, 20 वर्ष है। ये दोस्तों इक्वल टू कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा। बस सिंपल सा लॉजिक है। ये आपको हो जाएगा 2x equal to 8 ही से हटाकर 20 में प्लस हो जाएगा तो आपको हो जाएगा 28।
और यहाँ से आपका x बराबर हो जाएगा 2 इस साइड आकर डिवाइड में हो जाएगा, तो आपको हो जाएगा 14 दूना 28। ये दोस्तों आपको x का मान निकल गया, कितना होगा 14 होगा। और क्वेश्चन में क्या कर रहा है, b की वर्तमान आयु, b की दोस्तों वर्तमान आयु कितना है 3x है, तो यहाँ पर कर देना 3 मल्टीप्लाई x का मान कितना है 14 है, तो आपका हो जाएगा 14 तिया 42, यानी b की वर्तमान आयु कितना है 42 वर्ष है। तो यही दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा 42 वर्ष। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने अगला क्वेश्चन है, कह रहा है P और Q की वर्तमान आयु का अनुपात 3:4 है। 8 वर्ष पहले Q 8 वर्ष का था, तो 8 वर्ष पहले P की उम्र क्या थी। तो चलिए दोस्तों इसे सोल्व करते हैं। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में पता है P और Q की वर्तमान आयु का अनुपात कितना है 3:4 के अनुपात में है, तो यहाँ पर लिख देना है 3:4 और यहाँ पर इसे x के साथ मल्टीप्लाई लगा देना है। तो आप कहोगे दोस्तों P और Q की वर्तमान आयु का अनुपात। कह रहा है 8 वर्ष पहले Q था 8 वर्ष का, वर्तमान में Q कितना है 4x का है और 8 वर्ष पहले का है, तो इसमें क्या करेंगे 8 वर्ष माइनस करेंगे। ये दोस्तों Q की वर्तमान आयु में से अगर 8 वर्ष माइनस करेंगे तो Q की 8 वर्ष पहले की आयु हमें पता होगा, और यह दोस्तों हमें पता है 8 वर्ष पहले Q की आयु कितना है 8 वर्ष था। तो यहाँ पर दोस्तों इक्वल टू आपका क्या हो जाएगा 8 हो जाएगा, बस सिंपल सा है। ये आपका हो जाएगा 4x equal to 8 दोस्तों बराबर किस साइड जाएगा तो 8 के साथ क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा 16। x बराबर आपका एक दोस्तों 4x के साथ क्या है मल्टीप्लाई में है तो बराबर किस साइड आएगा तो क्या होगा डिवाइड में हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा दोस्तों 4 चौके 16। ये आपको निकल गया दोस्तों x का मान कितना होगा 4 होगा। अब दोस्तों इन दोनों में से किसी का आयु आप निकाल सकते हैं। क्वेश्चन क्या कर रहा है तो 8 वर्ष पहले P की उम्र क्या थी, तो P की दोस्तों वर्तमान में कितना है 3x है अनुपात में, तो यहाँ पर आपको क्या कर देना 3 मल्टीप्लाई कर देना, x का मान कितना है 4 है, तो ये दोस्तों हो जाएगा 4 तिया 12। P की वर्तमान आयु होगा 12 वर्ष, क्योंकि यहाँ पर क्या है 3x है अनुपात में, तो वर्तमान में कितना होगा 12 वर्ष होगा। और क्वेश्चन करा है 8 वर्ष पहले कितनी थी, 8 वर्ष पहले की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या करेंगे 8 वर्ष माइनस करेंगे, तो 12 में से आपको माइनस कर देना है 8, ये आपका हो जाएगा 4। यानी P जो है 8 वर्ष पहले कितना वर्ष का था 4 वर्ष का था। तो यही दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा, P 8 वर्ष पहले कितना वर्ष का था 4 वर्ष का था। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आपके सामने अगला क्वेश्चन है, कह रहा है 5 वर्ष बाद A और B की उम्र का अनुपात 7:8 है, A आज 30 वर्ष का है तो B की वर्तमान उम्र ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन कर रहा है दोस्तों A और B की जो उम्र का अनुपात है 7:8, यह क्या है 5 वर्ष बाद के अनुपात है, ठीक है। A और B का जो उम्र का अनुपात है 7:8, यह क्या है 5 वर्ष बाद का अनुपात है। और आपको क्वेश्चन यह भी कर रहा है ए वर्तमान में यानी आज की बात करें तो मतलब वर्तमान में ए कितना वर्ष का है 30 वर्ष का है, तो आपको बताना है बी की उम्र कितना होगा। तो चलिए दोस्तों इस क्वेश्चन को समझते हैं। आपको पता है ए और बी की उम्र का अनुपात कितना है 7:8 के अनुपात में है, और यह दोस्तों क्या है 5 वर्ष बाद का अनुपात है, ए और बी की 5 वर्ष बाद का अनुपात है। इसलिए दोस्तों यहाँ पर क्या करना होगा, ए देखिए वर्तमान में कितना है 30 वर्ष का है, और यह दोस्तों आपको पता है 5 वर्ष बाद का अनुपात किसका ए और बी का। तो यहाँ पर देखिए ए के बारे में कह रहा है ए कितना वर्ष का है 30 वर्ष का है, ये दोस्तों यहाँ पर क्या है 7x में है और यह क्या है 5 वर्ष बाद का अनुपात है 7x, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये है 7x में, इसमें 5 वर्ष माइनस करेंगे तो वर्तमान में आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए वर्तमान में आपको पता है एक उम्र कितना है 30 वर्ष है, तो आपका इक्वल टू कितना हो जाएगा 30 हो जाएगा। बस सिंपल सा लॉजिक है। यहाँ पर आपको कर देना है 7x equal to 5 दोस्तों बराबर किस साइड आएगा तो 30 के साथ प्लस हो जाएगा, तो आपको हो जाएगा 35, x बराबर हो जाएगा 7 5 35 यानी 5। ये दोस्तों आपको x का मान निकला कितना होगा 5 होगा, बस सिंपल सा है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको किसका उम्र बताना है, b का बताना है उम्र क्या होगा। तो b का दोस्तों कितना देखिए 8x में है तो आपको हो जाएगा 8 मल्टीप्लाई कर देना है 5, तो आपको हो जाएगा 8 5 40। B का जो उम्र है 40 वर्ष, इसमें से 5 वर्ष माइनस करना होगा क्योंकि आप 5 वर्ष बाद का उम्र है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपको 40 माइनस कर देना है 5, तो आपका आ जाएगा 35। बी वर्तमान में कितना वर्ष का है 35 वर्ष का है। यही दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने अगला क्वेश्चन है, कह रहा है 6 वर्ष पहले पी और क्यू की उम्र का अनुपात 2:3 था, पी आज 24 वर्ष का है तो क्यू की वर्तमान उम्र ज्ञात कीजिए। आपको पता है दोस्तों 6 वर्ष पहले पी और क्यू की उम्र का अनुपात कितना है 2:3 है, और इससे पहले वाले क्वेश्चन में हमें 5 वर्ष बाद की उम्र का अनुपात पता था, ठीक है। और यहाँ पर हमें 6 वर्ष पहले की उम्र का अनुपात पता है कितना है 2:3 है। आगे क्वेश्चन कर रहा है पी आज 24 वर्ष का है तो क्यू की वर्तमान उम्र ज्ञात कीजिए। तो चलिए इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। क्वेश्चन कर रहा है दोस्तों पी और क्यू की उम्र का जो अनुपात है वह कितना है 2:3 के अनुपात में है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अनुपात लगा देना है, ये आपका हो जाएगा 2x और ये आपका हो जाएगा 3x। और यह जो 2:3 के अनुपात में है यह क्या है 6 वर्ष पहले की उम्र का अनुपात है, किसका पी और क्यू का। आगे क्वेश्चन कर रहा है दोस्तों पी आज 24 वर्ष का है और यह हमें क्या है 6 वर्ष पहले की उम्र का अनुपात पता है। पी आज कितना वर्ष का है 24 वर्ष का है। यहाँ पर देखिए 6 वर्ष पहले का जो उम्र है पी का कितना है 2x है। अगर 6 वर्ष प्लस करेंगे तो क्या करेंगे वर्तमान में आ जाएंगे। और हमें पता है दोस्तों पी आज कितना वर्ष का है 24 वर्ष का है, मतलब पी वर्तमान में कितना वर्ष का है 24 वर्ष का है। ये 2x plus 6 बराबर कितना होगा 24 होगा, क्योंकि यह भी वर्तमान उम्र है और यह भी क्या है वर्तमान उम्र है, ये दोनों आपस में क्या होगा बराबर होगा। तो यहाँ से दोस्तों आप लोग एक्स का मान निकाल सकते हैं। ये आपको हो जाएगा 2x equal to 6 उस साइड जाकर माइनस हो जाएगा तो 24 में से 6 जाएगा आपका हो जाएगा 18, x बराबर हो जाएगा आपका कितना 9। तो ये आपका दोस्तों x का मान निकला कितना होगा 9 होगा। और यहाँ पर देखिए आपको बताना है कि इसका क्यू का उम्र बताना है वर्तमान में। यहाँ पर देखिए क्यू का कितना है 3x है, तो आपको हो जाएगा 9 गुना 3 कीजिए तो आपको हो जाएगा 9 3 27। या जो 27 वर्ष है क्या है 6 वर्ष पहले का उम्र है, लेकिन आपको बताना है क्या वर्तमान उम्र बताना है। यह जो 27 वर्ष निकला है यह क्यू का क्या है 6 वर्ष पहले का उम्र है 27 वर्ष, और आपको बताना है क्या वर्तमान, इसलिए क्या करेंगे इसमें प्लस 6 कर देंगे, ठीक है। ये आपका 27 प्लस 6 कितना हो जाएगा 27 3 30 3 33, यानी क्यू का वर्तमान उम्र कितना होगा 33 वर्ष होगा। तो यही दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा। बस सिंपल सा है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आपके सामने अगला क्वेश्चन है, कह रहा है 10 वर्ष पहले ए तथा बी की आयु का अनुपात 3:5 था, इनकी वर्तमान आयु का अनुपात 2:3 है, इनकी आयु क्या है। आपको पता है दोस्तों 10 वर्ष पहले ए और बी की आयु का अनुपात कितना है, 3:5 है, और इनकी वर्तमान आयु का अनुपात भी आपको पता है कितना है, 2:3 है। तो आपको बताना है इनकी आयु क्या है। तो चलिए दोस्तों इसे सोल्व करते हैं। क्वेश्चन कर है दोस्तों ए और बी के बारे में, ठीक है। ए और बी की आयु का अनुपात आपको पता है कितना है, 3:5 है। तो यहाँ पर दोस्तों अनुपात लगा देना है और इसमें भी दोस्तों आपको एक्स लगा देना है और इसमें भी आपको एक्स लगा देना है, ठीक है। यह जो हमें उम्र का अनुपात पता है ए और बी का, यह क्या है, 10 वर्ष पहले की उम्र का अनुपात है, ठीक है, ए और बी का। आगे क्वेश्चन का है इसकी वर्तमान आयु का अनुपात कितना है, 2:3 है। यह दोस्तों क्या है, 10 वर्ष पहले का है। तो वर्तमान में आने के लिए क्या करेंगे, प्लस 10 करेंगे। तो ये आपका हो जाएगा 3x plus कर देना है 10, और अनुपात का मतलब क्या होता है, बट्टा होता है, तो बट्टा में कर देना है 5x plus कर देना है 10। ये आपका आ गया ए और बी की वर्तमान उम्र का अनुपात। हमें पता था 10 वर्ष पहले का, इसमें प्लस 10 की, तो आपका आ गया वर्तमान का, ठीक है। और आपको वर्तमान उम्र का अनुपात पता है कितना है, 2:3 है। यहाँ पर इक्वल टू आपको कर देना कितना, 2:3 यानी 2/3। अब दोस्तों आपको क्या करना है, आगे इसे सोल्व कर देना है। तो चलिए दोस्तों इसे आगे सोल्व करते हैं। ये आपका हो जाएगा 3 तिया 9 एक्स प्लस कर देना है 10 तिया 30 इक्वल टू कर देना है 5 दूना 10 एक्स प्लस कर देना है 10 दूना 20। यहाँ पर देखिए 9 को इस साइड भेजिएगा तो 10 के साथ माइनस हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा एक्स इक्वल टू, और 20 को इस साइड भेजिएगा तो 30 के साथ माइनस होगा तो आपका हो जाएगा 30 में से 20 जाएगा आपका हो जाएगा 10, यानी एक्स का मान आपको निकला कितना होगा, 10 होगा। अब आपको सिंपली इस एक्स का मान बैठा देना है। तो यहाँ पर देखिए आपका हो जाएगा 30 और ये आपका हो जाएगा 10 पच्चे 50। ये होगा 10 वर्ष पहले 30 वर्ष का और बी होगा 10 वर्ष पहले 50 वर्ष का। आपको बताना है कि इनकी आयु क्या है, यानी वर्तमान की बात कर रहा है। तो यहाँ पर क्या करना होगा, प्लस 10 करना होगा। 10 वर्ष पहले था 30 वर्ष का, तो वर्तमान में क्या होगा, 40 वर्ष होगा। और यह 10 वर्ष पहले था 50 वर्ष का, तो वर्तमान में क्या होगा, 60 वर्ष होगा। तो ये दोस्तों आपका आ गया 40 और 60। ए होगा वर्तमान में 40 वर्ष का और बी होगा वर्तमान में 60 वर्ष का। यही दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा 40 और 60। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने अगला क्वेश्चन है, कह रहा है 10 साल पहले बी की उम्र सी की उम्र की 10 गुनी थी, यदि उनके वर्तमान उम्र का अनुपात 4:1 है तो बी की वर्तमान उम्र ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन कर रहा है दोस्तों बी की उम्र जो है ना सी की उम्र की क्या थी, 10 गुनी थी, कब, 10 साल पहले, ठीक है। और क्वेश्चन यह भी कर रहा है वर्तमान में जो है ना इसके उम्र का अनुपात कितना है, 4:1 है। आपको बताना है बी की वर्तमान उम्र कितना होगा। तो चलिए दोस्तों इसे सोल्व करते हैं। क्वेश्चन कर रहा है दोस्तों बी और सी के बारे में, ठीक है। बी का उम्र सी की उम्र का 10 गुना था, यानी सी अगर 1 बरस का होगा तो बी कितना का होगा, 10 का होगा। सिंपल सी बात है, बी क्या है, सी का 10 गुना है। यहाँ पर दोस्तों आपको अनुपात लगा देना है और इसमें भी आपको एक्स लगा देना है और इसमें भी आपको एक्स लगा देना है, ठीक है। और यह क्या है, 10 साल पहले का अनुपात है, किसका, बी और सी का, ठीक है, 10 साल पहले का। और आपको पता है इनके वर्तमान उम्र का अनुपात, तो यहाँ पर क्या करना होगा, वर्तमान में आना होगा।
तो आपको सबसे पहले 10 साल पहले की उम्र से वर्तमान में आना होगा, कितना होगा आपको करना होगा 10x plus 10, तो आपका दोस्तों निकल गया बी का वर्तमान उम्र, ठीक है। और बट्टा में आपको कर देना है x plus 10, ये आपका हो गया दोस्तों सी का वर्तमान उम्र, ठीक है। और आपको वर्तमान उम्र का अनुपात कितना है, 4:1 है, यानी 4/1 है। अनुपात का मतलब बट्टा होता है, तो आपका हो जाएगा 4/1। अब दोस्तों इसे आगे सोल्व कर दीजिए तो आपको हो जाएगा 10x plus 10 equal to हो जाएगा 4x plus कर देना है 10 चौके 40, यहाँ पर 4 को इस साइड लाइएगा तो 10 में से माइनस हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा 6x, 10 बराबर के उस साइड जाकर 40 में से माइनस हो जाएगा तो आपको हो जाएगा 30, ठीक है। तो यहाँ से दोस्तों आप x बराबर लिख सकते हैं, 6 इस साइड आकर दोस्तों 30 को डिवाइड कर देगा तो आपको हो जाएगा 6 5 30, यानी x का मान आपको निकला कितना होगा, 5 होगा। हमें दोस्तों x का वैल्यू निकल गया तो हम लोग दोस्तों a और b दोनों का उम्र निकाल सकते हैं, लेकिन आपको निकालना है किसका, b का उम्र निकालना है कितना होगा। यहाँ पर देखिए b क्या है, 10x में है, तो आपको हो जाएगा 10 5 50, और यह क्या है 10 वर्ष पहले का है, तो इसमें क्या करना होगा प्लस 10 करना होगा तब होगा वर्तमान में, ठीक है। ये आपका हो जाएगा 50 और प्लस 10 कीजिएगा तो हो जाएगा 60, यानी बी का जो वर्तमान उम्र होगा कितना होगा, 60 वर्ष होगा। यही दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा, बी का वर्तमान उम्र कितना होगा, 60 वर्ष होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने अगला क्वेश्चन है, कह रहा है 7 वर्ष पहले ए और बी की आयु का अनुपात 4:5 था, 7 वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात 5:6 होगा, तो बी की वर्तमान आयु कितनी है। आपको पता है 7 वर्ष पहले किसका, ए और बी की आयु का अनुपात कितना है, 4:5 है, तथा 7 वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात कितना होगा, 5:6 होगा। तो आपको बताना है बी की वर्तमान आयु कितना है। तो चलिए दोस्तों इसे सोल्व करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों ए और बी के बारे में, ठीक है, और इसके उम्र का अनुपात क्या है, 4:5 है, तो यहाँ पर लिख देना है 4:5 और यहाँ पर दोस्तों एक्स लगा देना है, ठीक है। यह जो ए और बी के उम्र का अनुपात है 4:5, यह क्या है, 7 वर्ष पहले का है। तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले वर्तमान में आना होगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपको क्या करना है, 4x plus कर देना है 7, ये आपका हो जाएगा ए का वर्तमान उम्र, ठीक है, बट्टा में कर देना है 5x plus 7, तो आपका हो जाएगा बी का वर्तमान उम्र, ठीक है। ये आपका ए और बी की वर्तमान आयु आ गया, 4x plus 7 होगा ए का और बी का कितना होगा, 5x plus 7 होगा। लेकिन क्वेश्चन आगे करें 7 वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात कितना हो जाता है, 5:6 हो जाता है। ये तो हम निकाले वर्तमान का, ठीक है, लेकिन क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों 7 वर्ष के बाद इसकी आयु का अनुपात कितना होगा, 5:6 होगा। तो यहाँ पर क्या करना होगा, वर्तमान से 7 वर्ष आगे जाना होगा। यहाँ पर आपको कर देना है 4x plus 7 कीजिएगा और ये आपका 7 कितना हो जाएगा, 14 हो जाएगा। तो ये आपका हो गया दोस्तों वर्तमान से 7 वर्ष आगे, ठीक है, 7 वर्ष बाद यानी 7 वर्ष आगे। तो आपका आगे दोस्तों किसका, ए का क्या होगा, 4x plus 14 होगा 7 वर्ष बाद। बी का कितना होगा, तो आपको कर देना है 5x plus 14, तो आपका आ गया दोस्तों बी का कितना होगा, 7 वर्ष के बाद यह अनुपात होगा और यह आपको पता है कितना होगा, यहाँ पर लिखना है 5:6। अब दोस्तों इसे सोल्व कर दीजिए तो आपको हो जाएगा 6 चौके 24, एक्स 14 6 के हो जाएगा 84 इक्वल टू हो जाएगा 5 को 5 से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो 25x 14 5 70। यहाँ पर देखिए 24x को बराबर के उस साइड भेजिएगा तो 25 में से 24 जाएगा, आपका हो जाएगा x। और यहाँ पर दोस्तों 70 को इस साइड भेजिएगा तो 84 में से 70 जाएगा, आपका हो जाएगा 14, यानी x का मान आपको निकला कितना होगा, 14 होगा, ठीक है। और आपको बताना है b का वर्तमान आयु कितना है। तो यहाँ पर देखिए b का वर्तमान आयु कितना है, 5x plus 7 है। यहाँ पर दोस्तों x का मान रखिए, ये आपका क्या हो जाएगा 14 5 70 प्लस 7 कितना हो जाएगा, 77 हो जाएगा। ये दोस्तों b का वर्तमान आयु निकला कितना होगा, 77 होगा, क्योंकि हम लोग पहले ही निकाल लिए थे। प्रेजेंट का आयु कितना होगा, 5x plus 7 यानी 14 5 70 7 77। तो ये आपका आ गया दोस्तों b का वर्तमान आयु कितना होगा, 77 वर्ष होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने अगला क्वेश्चन है, कह रहा है दो व्यक्तियों की आयु का अनुपात 4:7 है और उनमें से एक की आयु दूसरे की अपेक्षा 30 वर्ष अधिक है, उनकी आयु का योगफल ज्ञात कीजिए। आपको पता है दोस्तों दो व्यक्ति की आयु का अनुपात कितना है, 4:7 है, और आपको यह भी पता है कि एक की आयु दूसरे की अपेक्षा कितना वर्ष अधिक है, 30 वर्ष अधिक है। तो आपको बताना है उनकी आयु का योगफल कितना होगा। मान लेते हैं कोई दो व्यक्ति क्या है, P और Q है, कोई दो व्यक्ति, और इसकी आयु का अनुपात कितना है, 4:7 है। तो यहाँ पर लिखना है 4:7। और कह रहा है एक की आयु दूसरे की अपेक्षा कितना वर्ष अधिक है, 30 वर्ष अधिक है। तो यहाँ पर देखिए अनुपात में कितना अधिक है, वैसे तो रियल में कह दिया कितना अधिक है, 30 वर्ष अधिक है, लेकिन अनुपात में कितना अधिक है, P की अपेक्षा Q की आयु कितना अधिक है, 3 अनुपात अधिक है, ठीक है। और रियल में कह रहा है एक की आयु दूसरे की अपेक्षा कितना अधिक है, 30 वर्ष अधिक, यानी Q की आयु P की अपेक्षा कितना अधिक है, अनुपात में 3 अधिक है, जबकि रियल में 30 अधिक है। तो यहाँ से दोस्तों दोनों अधिक का केस है तो आपस में क्या होगा, बराबर होगा। तो आपका दोस्तों 3 अनुपात बराबर कितना होगा, 30 हो जाएगा। तो यहाँ से एक अनुपात का वैल्यू निकाल सकते हैं, कितना हो जाएगा आपका, हो जाएगा 10, ठीक है। एक अनुपात का वैल्यू कितना होगा, 10 होगा। और आपको बताना है इनकी आयु का योगफल, P का आयु हो जाएगा 40 वर्ष और Q का कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा 70 वर्ष, तो प्लस कर देना है 70, तो 70 40 आपका हो जाएगा 110, यानी इनकी आयु का योगफल कितना होगा, 110 होगा। बस सिंपल सा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने अगला क्वेश्चन है, कह रहा है 4 वर्ष पूर्व राम और रहीम की आयु का अनुपात 2:3 था, 4 वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात 5:7 हो जाएगा, तो दोनों की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। आपको दोस्तों 4 वर्ष पहले राम और रहीम की आयु का अनुपात पता है कितना है, 2:3 है, और 4 वर्ष बाद कह रहा है उनकी आयु का अनुपात कितना हो जाएगा, 5:7 हो जाएगा, ठीक है। 4 वर्ष पहले का पता है और 4 वर्ष बाद का भी पता है, तो आपको बताना है दोनों की वर्तमान आयु क्या होगा, ठीक है। सबसे पहले हम लोग प्रेजेंट की आयु निकालेंगे, उसके बाद दोस्तों 4 वर्ष बाद की निकालेंगे। तो चलिए इसे सोल्व करते हैं। क्वेश्चन कर है दोस्तों राम और रहीम के बारे में, तो ये आपका हो गया राम और ये आपका हो गया रहीम, और इसकी आयु का अनुपात आपको पता है कितना है, 2:3 के अनुपात में, तो आपका हो जाएगा 2:3, और यहाँ पर आपको एक्स लगा देना है, ठीक है। और यह क्या है, 4 वर्ष पहले की आयु का अनुपात है, किसका, राम और रहीम का। तो सबसे पहले वर्तमान में आना होगा, ठीक है। तो वर्तमान में आने के लिए आपको क्या करना होगा, +4 करना होगा, तो आपको हो जाएगा 2x plus करना होगा 4, तो आपका हो जाएगा वर्तमान में राम का आयु, और अनुपात का मतलब बट्टा होता है तो बट्टा में कर देना है 3x plus 4, तो आपका हो जाएगा रहीम का वर्तमान आयु, ठीक है। यहाँ पर आपको लिख देना है प्रेजेंट, जिससे याद रहे, ठीक है। आगे क्वेश्चन कर रहा है दोस्तों, 4 वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात कितना हो जाता है, 5:7 हो जाता है। 4 वर्ष बाद प्रेजेंट से आगे की बात कर रहा है, आपका हो जाएगा 2x plus देखिए आपका 4 और करा 4 वर्ष बाद तो फिर कीजिएगा प्लस 4 तो आपका हो जाएगा 8। ये आपका आगे दोस्तों राम का 4 वर्ष बाद आयु होगा इतना 2x plus 8 और आपको कर देना है 3x plus 8, तो आपका हो जाएगा रहीम का 4 वर्ष बाद, ठीक है। और यह जो अनुपात होगा यह आपको पता है कितना होगा 4 वर्ष के बाद, 5:7 होगा। तो यहाँ पर आपको लिख देना है 5/7। अब दोस्तों इसे आगे सॉल्व कर दीजिए, ठीक है। तो आपका हो जाएगा 7 दूना 14 x plus कर देना 7 8 56 इक्वल टू कर देना है 5 तिया 15 x अब प्लस कर देना है 8 5 40। यहाँ से देखिए 14 को इस साइड भेजिएगा तो 15 के साथ माइनस हो जाएगा, तो आपका दोस्तों हो जाएगा x, और 40 को इस साइड भेजिएगा तो 56 में माइनस हो जाएगा, तो आपको हो जाएगा 16। x का मान आपको निकला कितना होगा, 16 होगा। और आपको बताना है दोनों की वर्तमान आयु। यहाँ पर देखिए प्रेजेंट में कितना है, 2x plus 4 Ram है और 3x plus 4 क्या है, रहीम है। राम का हो जाएगा 16 दूना 32 4 36, यानी 36 वर्ष का राम होगा। और रहीम का कितना होगा, ये आपका हो जाएगा 16 तिया 48, 4 आपका हो जाएगा 48 2 50 2 52, यानी रहीम होगा 52 वर्ष का। राम होगा 36 वर्ष का वर्तमान में और रहीम होगा 52 वर्ष का वर्तमान में। यही दोस्तों आपका 36 52 आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आपके सामने अगला क्वेश्चन है, कह रहा है अशोक और आशीष की आयु का अनुपात 4:3 है। 6 वर्ष बाद अशोक की आयु 26 वर्ष हो जाएगी, तो इस समय आशीष की आयु कितनी है। अशोक और आशीष की आयु का अनुपात आपको पता है कितना है, 4:3 है। और 6 वर्ष के बाद अशोक की आयु का कितना हो जाएगा, 26 वर्ष हो जाएगा। तो आपको बताना है दोस्तों किसका, आशीष का आयु कितना होगा इस समय यानी वर्तमान में। तो चलिए इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। क्वेश्चन कर रहा है दोस्तों अशोक यानी AA मान लीजिए अशोक, और ये आपका हो जाएगा आशीष, ठीक है। अशोक और आशीष के बारे में कर रहा है और इसकी आयु का अनुपात कितना है, 4:3 है। तो यहाँ पर लिख देना है 4:3 और इसमें भी आपको एक्स लगा देना है और इसमें भी आपको एक्स लगा देना है, ठीक है। आगे क्वेश्चन कर रहा है 6 वर्ष बाद अशोक की आयु 26 वर्ष हो जाएगी। ये आपका दोस्तों क्या है, वर्तमान का है, और 6 वर्ष बाद का है किसका, अशोक का कितना हो जाएगा, 26 वर्ष हो जाएगा। वर्तमान में अशोक की आयु कितना है, 4x है। अगर इसमें हम लोग 6 ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, 6 वर्ष बाद हो जाएगा। और कह रहा है 6 वर्ष के बाद कितना हो जाएगा, 26 हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको इक्वल टू कितना कर देना है, 26 कर देना है, बस सिंपल सा। ये भी है 6 वर्ष बाद का और ये भी आपका हो गया 6 वर्ष बाद का कितना है, 26 है। तो ये दोनों आपस में क्या होगा, बराबर होगा। तो यहाँ से देखिए आपका हो जाएगा 4x equal to 6 को इस साइड भेजेगा तो माइनस हो जाएगा, तो आपको हो जाएगा 20। यहाँ से दोस्तों आपका x equal to कितना हो जाएगा, 4 5 20 यानी 5 हो जाएगा।
और क्वेश्चन का क्या रहा है, कह रहा है इस समय आशीष की आयु कितनी है। आशीष का है 3x, तो यहाँ पर आपको लिखना है 3 मल्टीपल x कितना है 5 है, तो आपको हो जाएगा 15। इस समय आशीष का आयु कितना होगा, 15 वर्ष का होगा। ये दोस्तों आपका आशीष का उम्र निकल गया, कितना होगा, 15 वर्ष होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने अगला क्वेश्चन है, कह रहा है 6 साल पहले ए बी तथा सी की उम्र का योग 30 वर्ष था, तो 10 साल बाद प्रत्येक की उम्र क्या होगी यदि इनकी वर्तमान आयु का अनुपात 1:2:3 है। आपको बताना है दोस्तों 10 साल बाद प्रत्येक की उम्र क्या होगा। ठीक है, तो चलिए इसे सोल्व करते हैं। आपको पता है किसका, ए का, बी का और सी का। ठीक है, इसकी आयु का अनुपात आपको पता है किस अनुपात में है, 1:2:3 के अनुपात में है। और दोस्तों कह रहा है 6 साल पहले इसके उम्र का योग कितना था, 30 वर्ष था। और यह क्या है दोस्तों, 6 साल पहले का है, तो वर्तमान में आने के लिए क्या करेंगे, 6 साल और ऐड करेंगे इसमें। और यह दोस्तों 3 व्यक्ति का उम्र का योग है, मतलब टोटल इसमें 18 साल ऐड करना होगा। ठीक है, यह कह रहा है 6 साल पहले 3 की उम्र का योग कितना है, 30 वर्ष है। और यह दोस्तों 3 की उम्र का योग है, इसलिए वर्तमान में आने के लिए क्या करेंगे, 18 वर्ष ऐड करेंगे। तो 30 प्लस कर देना है आपको 18, कितना हो जाएगा आपका, हो जाएगा 30 10 40 8 48, यानी वर्तमान में तीनों व्यक्ति के उम्र का योग कितना होगा, 48 वर्ष होगा। ठीक है, ये 48 वर्ष क्या है, ए बी सी के उम्र का योग है। तो यहाँ से देखिए जो चीज़ हमें रियल में पता होता है, मैंने आप लोग को अनुपात वाले क्लास में बताया था, जो भी चीज़ हमें रियल में पता होता है वही अनुपात का निकालते हैं। यहाँ पर देखिए हमें पता है किसका, ए बी सी के वर्तमान के उम्र का योग, तो हम लोग क्या करेंगे, अनुपात का भी योग करेंगे। तो आपको हो जाएगा 1 + 2 3, ये 3 कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा। यानी अनुपात में तीनों की उम्र का योग कितना है, 6 अनुपात में है, जबकि रियल में तीनों की उम्र का योग कितना है, 48 है। तो आपस में क्या होगा, बराबर होगा। सिंपल सा लॉजिक, अनुपात में कितना है, 6 अनुपात में है और रियल में कितना है, 48 है। तो आपस में क्या होगा, बराबर होगा, क्योंकि दोनों क्या उम्र का ही योग है, तो आपस में क्या होगा, बराबर होगा। तो यहाँ से दोस्तों आप एक अनुपात का वैल्यू निकाल सकते हैं, ये आपका हो जाएगा 6 8 है 48, यानी 8 होगा। ये आपका दोस्तों एक अनुपात का वैल्यू आ गया, कितना होगा, 8 होगा। और क्वेश्चन का क्या रहा है, 10 साल बाद प्रत्येक की उम्र क्या होगी। तो सबसे पहले यह जो अनुपात है यह क्या है, इनकी वर्तमान आयु का अनुपात है, कितना है, 1:2:3 के अनुपात में है। यहाँ पर देखिए ए है 1 अनुपात में तो आपको हो जाएगा 8, बी है 2 अनुपात में तो आपको हो जाएगा 16, और सी का है अनुपात में 3 और एक अनुपात का वैल्यू 8, तो 3 अनुपात का वैल्यू 24, बस हो गया। यह जो दोस्तों ए बी सी की उम्र निकाले हैं यह क्या है, वर्तमान में है, लेकिन कह रहा है दोस्तों 10 साल बाद क्या होगा, तो इसमें क्या करना होगा, प्लस 10 करना होगा, क्योंकि 10 साल बाद कह रहा है। ए का दोस्तों वर्तमान में है 8 वर्ष, तो 10 वर्ष के बाद क्या होगा, 18 वर्ष होगा, सिंपल सा। बी है वर्तमान में 16 वर्ष का, तो 10 वर्ष के बाद क्या होगा, 26 वर्ष होगा। और सी है दोस्तों वर्तमान में 24 वर्ष का, तो 10 वर्ष के बाद क्या होगा, 24 10 34। तो आपका दोस्तों ए बी सी के 10 साल के बाद का उम्र आ गया। यही दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा 18 26 34। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आपके सामने अगला क्वेश्चन है, कह रहा है 10 साल बाद आकाश और अजय की उम्र का अनुपात 3:5 होगी। 5 साल पहले आकाश का उम्र 12 वर्ष था तो 5 साल बाद अजय की उम्र क्या होगी। तो चलिए दोस्तों इसे सोल्व करते हैं। आपको पता है किसका, आकाश का और अजय के उम्र का अनुपात कितना है, 3:5 है। तो यहाँ पर लिखना है 3:5 और यहाँ पर भी दोस्तों आपको एक्स लगा देना है और यहाँ पर भी आपको एक्स लगा देना है, ठीक है। और यह क्या है दोस्तों, 10 साल बाद का है, किसका, आकाश और अजय का। आकाश का दोस्तों 10 साल बाद की उम्र का अनुपात कितना है, 3x है। तो वर्तमान में आने के लिए क्या करेंगे, 10 साल माइनस करेंगे तो आपका दोस्तों 3x minus हो जाएगा 10। ये आपका हो गया दोस्तों आकाश का वर्तमान उम्र, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको प्रेजेंट लिख देना है, किसका, आकाश का। आगे क्वेश्चन कर रहा है दोस्तों, 5 वर्ष पहले आकाश 12 वर्ष का था, यानी वर्तमान में कितना है, 3x minus 10, ये आपका हो गया वर्तमान का। कह रहा है 5 साल पहले, तो पहले के केस में हम लोग क्या करते हैं, माइनस करते हैं। या आपका वर्तमान में है तो इसमें क्या करेंगे, 5 वर्ष और माइनस करेंगे तो आपका हो गया आकाश का 5 साल पहले का कितना वर्ष का था, 12 वर्ष का था। तो ये आपका इक्वल टू कितना हो जाएगा, 12 हो जाएगा। बस सिंपल सा है। यहाँ से दोस्तों 3x बराबर आपका हो जाएगा, 15 को सर भेजिएगा तो ये आपका हो जाएगा 20 और 7 27, यानी 3x बराबर आपका हो जाएगा 27 और x बराबर आप यहाँ से निकाल सकते हैं, 3 को इस साइड भेजिएगा तो 27 में डिवाइड कर देगा तो आपका हो जाएगा दोस्तों 9 या 27, यानी x का मान आपको आया कितना, 9। अब दोस्तों क्वेश्चन को आगे पर क्या करा है, तो 5 वर्ष बाद अजय की उम्र क्या होगा। यहाँ पर देखिए सबसे पहले अजय की वर्तमान उम्र निकालते हैं क्या होगा। तो अजय की वर्तमान उम्र सबसे पहले क्या होगा, यहाँ पर देखिए अजय का यह क्या है, 10 साल बाद का है, तो सबसे पहले वर्तमान में आने के लिए क्या करना होगा, 10 माइनस करना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों 5x minus हो जाएगा 10, तो आपका हो गया अजय का प्रेजेंट उम्र। ये दोस्तों हो गया अजय का वर्तमान उम्र कितना होगा, 5x minus 10 होगा, ठीक है। आगे क्वेश्चन कर रहा है दोस्तों 5 वर्ष बाद अजय की उम्र क्या होगा। यहाँ पर आपको लिखना है 5x minus 10, कर रहा है 5 वर्ष बाद, तो क्या करेंगे, प्लस 5 कर देंगे, 5 वर्ष बाद कर रहा है। अब दोस्तों x का मान बिठाइए तो आपका हो जाएगा 9 5 45 माइनस हो जाएगा 10 और प्लस हो जाएगा 5। यहाँ पर देखिए 45 में से आपका 10 हो जाएगा 35 और प्लस 5 कितना हो जाएगा, 40 हो जाएगा। 5 वर्ष बाद अजय का उम्र कितना होगा, 40 होगा। यही दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा 40, अजय का उम्र 5 वर्ष के बाद होगा, ठीक है। तो यही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने अगला क्वेश्चन है, कह रहा है किसी व्यक्ति तथा उसकी पत्नी की वर्तमान आयु का अनुपात 4:3 है। 4 वर्ष पश्चात उनकी आयु का अनुपात 9:7 होगा। यदि उनकी शादी के समय उनकी आयु का अनुपात 13:9 था तब कितने वर्ष पहले उनकी शादी हुई थी। आपको पता है एक पति पत्नी की वर्तमान आयु का अनुपात कितना है, 4:3 है। और आपको यह भी पता है कि 4 वर्ष पश्चात उनकी आयु का अनुपात क्या होगा, 9:7 होगा। आगे क्वेश्चन यह कर रहा है यदि उनकी शादी के समय आयु का अनुपात 13:9 था तब कितने वर्ष पहले उनकी शादी हुई थी। तो चलिए दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन को देखते हैं आपको कैसे बनाना है।
आपको पता है हस्बैंड और वाइफ की वर्तमान आयु का अनुपात कितना 4:3 है, तो यहाँ पर लिखना है 4:3 और यहाँ पर आपको अनुपात लगा देना है और ये आपका हो जाएगा x, ठीक है। आगे क्वेश्चन कर रहा है 4 वर्ष पश्चात इसकी आयु का अनुपात कितना हो जाएगा, 9:7 हो जाएगा। 4 वर्ष पश्चात यानी 4 वर्ष के बाद कर रहा है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, 4x plus कर देना है 4 बटा में कर देना है 3x plus 4। ये आपका हो गया दोस्तों 4 वर्ष पश्चात इस व्यक्ति और इसकी पत्नी की आयु का अनुपात कितना हो जाएगा, ये आपको हो जाएगा 4x बटा 4, ये आपको हो जाएगा 3x बटा 4। 4x plus 4 हो जाएगा किसका, पति का, और 3x plus 4 हो जाएगा पत्नी का। और यह अनुपात आपको पता है कितना हो जाएगा, 9:7 हो जाएगा, यानी 9/7 हो जाएगा। तो यहाँ से दोस्तों आप इसे सोल्व कर दीजिए, ये आपको हो जाएगा 7 चौके 28 एक्स प्लस, ये आपको हो जाएगा 7 चौके 28 इक्वल टू 9 तिया 27 एक्स प्लस हो जाएगा 9 चौके 36। यहाँ पर दोस्तों देखिए 27x को इस तरह भेजिएगा तो 28 में से माइनस हो जाएगा, तो आपका दोस्तों x equal to हो जाएगा 28 दोस्तों बराबर के इस साइड जाएगा तो 36 में से माइनस हो जाएगा, तो 36 में से 28 जाएगा आपका हो जाएगा 8, यानी x का मान आया 8। तो अब दोस्तों आप लोग इस पति पत्नी की आयु निकाल सकते हैं कितना हुआ, ठीक है। देखिए पति है 4x के अनुपात में, यहाँ पर दोस्तों 8 से 4 में मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपको हो जाएगा 8 चौके 32, यानी पति होगा 32 वर्ष का, पत्नी कितना वर्ष का होगा, तो 3 को दोस्तों 8 से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपको हो जाएगा 8 तिया 24, यानी पत्नी होगा कितना वर्ष का, 24 वर्ष का, और पति होगा 32 वर्ष का। अब दोस्तों आगे इसे सोल्व करते हैं, चलिए मैं इसको बिटाता हूँ। व्यक्ति है दोस्तों कितना वर्ष का, 32 वर्ष का, और उसकी पत्नी कितना वर्ष का, 24 वर्ष का, और कह रहा है इसकी जो उम्र है यह क्या वर्तमान उम्र है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, देखिए क्या कर रहा है क्वेश्चन कर, यदि उनकी शादी के समय आयु का अनुपात 13:9 था तब कितने वर्ष पहले उनकी शादी हुई थी। मान लेते हैं उसकी शादी x वर्ष पहले हुई थी। अगर दोस्तों उसकी वर्तमान आयु में से x वर्ष माइनस कर दें, ठीक है, मान लेते हैं उसकी शादी x वर्ष पहले हुई थी, अगर दोस्तों उसकी वर्तमान आयु में से x वर्ष माइनस कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा उसकी शादी कितने वर्ष पहले हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर उसकी वर्तमान आयु में से x वर्ष माइनस कीजिएगा तो यह जो हमें प्राप्त होगा कितना प्राप्त होगा, 13/9 प्राप्त होगा। क्यों? क्योंकि कह रहा उसकी शादी कितने वर्ष पहले हुई थी, तो मान लेते उसकी शादी x वर्ष पहले हुई थी, तो इतना वर्ष माइनस कर देंगे तो यह अनुपात कितना हो जाएगा, 13:9 हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों अब आपको क्या करना है, पहला तरीका क्या है, आप लोग यहाँ पर इसे आगे सोल्व करके निकाल सकते हैं x का मान, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों 32 को 13 में मल्टीप्लाई कीजिएगा, फिर माइनस, फिर दोस्तों 9 को x में मल्टीप्लाई कीजिएगा, फिर बराबर 24 को 13 से कीजिएगा माइनस, फिर दोस्तों x को 13 से कीजिएगा। तो पहला तो तरीका यह है, लेकिन दूसरा तरीका क्या है, ऑप्शन तो रहेगा, ठीक है, किसी भी परीक्षा में जब क्वेश्चन को सोल्व कीजिएगा तो ऑप्शन तो रहेगा, तो आप लोग दोस्तों इतना प्रोसेस नहीं करके आपको दोस्तों ऑप्शन रखकर चेक करना है, ठीक है। ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसे रखने के बाद हमारा अनुपात क्या हो जाएगा, 13:9 हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हम लोग सबसे पहले पहला ऑप्शन से चेक करते हैं। पहला ऑप्शन है दोस्तों आपका 5, तो 32 में से दोस्तों आपको माइनस कर देना है 5, तो आपका क्या हो जाएगा, 27 हो जाएगा।
बटा में दोस्तों 24 में से माइनस कर देना आपको 5, ये आपका क्या हो जाएगा 19 हो जाएगा। ये आपका दोस्तों 27/19 आ गया और ये आपका 13/9, ये दोस्तों बराबर नहीं होते, आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। पहला ऑप्शन दोस्तों आपका गलत हो गया। चलिए दूसरा ऑप्शन चेक करते हैं। दूसरा ऑप्शन है आपका 6। 32 में से दोस्तों 6 को माइनस कीजिएगा तो आपका हो जाएगा 26। फिर दोस्तों 24 में से 6 को माइनस कीजिएगा तो आपका हो जाएगा 18। ये दोस्तों आपका निकल गया 26/18, ठीक है। इसे काटेगा तो आपका हो जाएगा 13 दूना 26 और ये आपका हो जाएगा 9 दूना 18। ये दोस्तों आपका आ गया 13/9 और ये भी आपका क्या है 13/9 है, यानी दोनों बराबर हो गया। तो हम लोग कह सकते हैं उसकी शादी कितने वर्ष पहले हुई थी। यहाँ पर देखिए 6 माइनस करने के बाद कितना आया 13/9 आया, यानी उसकी शादी 6 वर्ष पहले हुई थी। तो ऑप्शन नंबर दोस्तों बी यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। उसकी शादी 6 वर्ष पहले हुई थी। मुझे उम्मीद है कि दोस्तों आप लोग इस क्वेश्चन को अच्छी तरीके से समझे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर दोस्तों आपको ये क्लास पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को दबाइए। इससे दोस्तों आपको हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, एक भी क्लास मिस नहीं होगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले क्लास में।